नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बिल्कुल ही अलग तरीके से ताज़े hare matar ki kadhi. कढ़ी बनाने के लिए हमने 1 कप ताज़े हरे मटर ले लिए हैं। इसे अच्छे से धो लेंगे और इसे एक प्रेशर कुकर में डाल करके एक प्रेशर आने तक हम उबाल लेंगे। तो हमने एक प्रेशर कुकर ले लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे मटर और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी और हम इसका ढक्कन बंद करके इसे बॉईल कर लेंगे। ये देखिए मटर हमारी पक चुकी है, बहुत अच्छे से ये पक गई है। तो अब हम कढ़ी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने कुछ सूखे मसाले ले लिए हैं और इसका हम एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए ये हमारा homemade masala रेडी हो चुका है। और इसके साथ ही हम थोड़े से सूखे मसाले लेंगे, ये जीरा, ajwain और kalonji और दो सूखी लाल मिर्च, इसके साथ ही नमक, हल्दी पाउडर, हींग, दो बड़े चम्मच चावल का आटा, दो चम्मच बड़े चम्मच सरसों का तेल, एक छोटा चम्मच garam masala powder. तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। हमने एक कढ़ाई गरम कर लिया है, इसमें हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। और तेल जब हमारा गरम हो जाएगा तो हम इसमें ऐड कर देंगे जीरा, ajwain और kalonji. ये हमने मिक्स करके लिया है। और इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे दो सूखी लाल मिर्च। और जब ये सारे मसाले हमारे चटक जाएंगे तो हम इसमें ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच हींग। और इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे homemade masala और इसे हमें बहुत ही अच्छी तरीके से भुनना है ताकि सारे मसालों का कच्चापन दूर हो जाए। ये मसाले हमारे अच्छे से भून चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ बड़े चम्मच हल्दी पाउडर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्दी हमारी मिक्स हो चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे बॉईल किए हुए मटर। और हमने जो पानी बॉईल करने में यूज़ किया था वो पानी के साथ हमें इसमें ऐड करना है। पानी हमें बिल्कुल फेंकना नहीं है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे चावल का आटा।
ये हमने दो बड़े चम्मच चावल का आटा लिया, उसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करके इसका एक घोल तैयार करेंगे। इसे अच्छे से घोल लेंगे ताकि इसमें लंग्स ना रहें। आप एक बार इस तरीके से matar ki kadhi बना करके ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। घोल हमारी तैयार हो चुकी है तो अब हम कढ़ी में इसे ऐड कर देंगे और इसे लगातार चलाते हुए हमें पकाना है। और अब हम ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी और ऐड करेंगे। हमने एक गिलास पानी और ऐड किया है, क्योंकि जब ये बॉईल होगी तो बॉईल होने के बाद ये गाढ़ी हो जाएगी। और अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। हमने डेढ़ बड़े चम्मच नमक ऐड किया। आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग नमक ऐड करें और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे garam masala powder और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे एक बॉयल आने तक पकाएंगे। देखिए कढ़ी में बॉयल आ चुका है। तो इसे हम तीन से चार मिनट तक के लिए बॉयल होने देंगे। आप एक बार इस तरीके से matar ki kadhi बना करके ज़रूर ट्राई करें। और अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। ये कढ़ी चावल के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। अब हमारी कढ़ी बनकर के सर्व करने के लिए रेडी हो चुकी है। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बना कर के खाएं और कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएं।